हेलो स्टूडेंट, यहाँ पर हम आपके लिए लेकर आए हैं एक्सरसाइज यहाँ पर 8.1। तो हमारी एक्सरसाइज अब है 8.1। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था इंट्रोडक्शन, त्रिकोणमिति का पूरा इंट्रोडक्शन हमने आपके लिए बता दिया था। पिछली वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में देख लेना, इससे पिछली वीडियो उसमें आपके लिए पूरा परिचय दिया गया त्रिकोणमिति का। और अब हम आपके लिए यहाँ पर बताएंगे एक्सरसाइज 8.1, जैसा कि हमने शुरू कर दी है। और इसमें एक्सरसाइज 8.1 में हमने यहाँ पर आपके लिए खंड बा के प्रश्न लेने हैं। खंड बा में जो है वो वर्णात्मक प्रश्न है, खंड बा, ठीक है भाई, खंड बा में वर्णात्मक प्रश्न है और हम इसको शुरू कर रहे हैं। इसका पहला सवाल, तो यहां पर पहला सवाल क्या है, देखिए पहला सवाल यह है कि यहां पर लिखा हुआ है टेन थीटा बराबर, टेन थीटा बराबर चार बटा पांच, टेन थीटा बराबर दिया गया है चार बटा पांच। तो आपसे पूछा गया है तो cos theta minus sine theta और बटे में cos theta plus sine theta का मान क्या होगा, इस बात को हमें बताना है, का मान, ठीक है भाई, इसका मान हमें बताना है। तो इसका मान बताने के लिए सबसे पहले हमें इस टेन थीटा से कॉस थीटा और साइन थीटा निकालना पड़ेगा। इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज बना लेंगे। जैसा कि हमने त्रिकोणमिति अनुपात बताए थे आपको पिछली वीडियो में, इंट्रोडक्शन में जाकर के आप देख लेना त्रिकोणमिति अनुपात के लिए जो ट्रिग्नोमेट्रिक इंट्रोडक्शन हमने दिया गया है पिछली वीडियो में, तो आप उसको ध्यान से देख लेंगे, तब यहाँ पर प्रश्नों को करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले उस इंट्रोडक्शन को देख लेना बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हमने इंट्रोडक्शन बताया है, सभी सूत्रों को, सभी प्रकार के सूत्रों का यूज उसमें बता दिया गया है, और वो आप वीडियो देख लेंगे तो आसान होगा आपके लिए सवालों को करना। तो यहाँ पर सवाल हमारा ये है, टेन थीटा बराबर चार बटे पांच दिया गया है, टेन थीटा बराबर चार बटे पांच। तो हम यहाँ पर जानते हैं कि टेन थीटा बराबर अगर दिया गया है चार बटे पांच, तो टेन थीटा बराबर होता है, क्या होता है, तो होता है लंब बटे में कर्ण, लंब बटे में कर्ण होता है, ठीक है ना। तो लंब कितना हो जाएगा चार, ये लंब होता है इसका, कर्ण कितना है यहाँ पर पांच, तो ये पांच हो गया, ठीक है ना। अब हमें क्या निकालना है, यहां पर निकालना है आपके लिए आधार, आधार निकालना है। तो आधार निकालने के लिए क्या करेंगे, तो आधार बराबर हो जाएगा, आधार निकालेंगे तो बेटा हो जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर कर्ण का वर्ग माइनस लंब का वर्ग, कर्ण का वर्ग माइनस लंब का वर्ग, तो बराबर हो जाएगा कर्ण, कर्ण कितना है हमारे पास पांच है, तो पांच का वर्ग माइनस लंब है चार, चार का वर्ग, तो ये हो जाएगा आपके लिए पचम पच्चीस माइनस चार चक्के सोलह, यानी पच्चीस माइनस सोलह, तो हो जाएगा आपके लिए यहाँ पर नौ, और नौ हो गया आपके लिए तो नौ का वर्गमूल हो गया तीन, ठीक है। तो यहाँ नहीं कि यहाँ पर आधार जो आ गया वो तीन आ गया, आधार कितना आ गया तीन आ गया। तो इस तरीके से यहां पर हम कॉस थीटा निकाल लेंगे, तो कॉस थीटा बराबर आधार बटे में कर्ण, ये होता है। तो आधार कितना है यहां पर, आधार है आपके लिए तीन और कर्ण है आपके लिए पांच। कॉस थीटा बराबर आ गया आपके लिए तीन बटा पांच, ठीक है भाई। इसी तरीके से अब यहां पर हम निकाल लेंगे साइन थीटा, तो साइन थीटा बराबर आ गया लंब बटे में कर्ण, लंब बटे में कर्ण। तो लंब कितना है, लंब है हमारे पास चार और कर्ण है हमारे पास पांच, तो हम इनका मान रख देंगे उसमें और मान निकाल लेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर रखते हैं कॉस थीटा का मान। कॉस थीटा कितना है तीन बटा पांच minus sine theta, sine theta का मान यहाँ पर है आपके लिए चार बटा पांच, तो मैंने रख दिया चार बटा पांच और बटे में, ठीक है। तो यहां पर cos theta minus sine theta हो गया, अब होगा cos theta plus sine theta, तो तीन बटे पांच प्लस चार बटे पांच, ठीक है। अब एलसीएम ले लेंगे यहां पर हम, इस टर्म से पांच एलसीएम तो हो जाएगा तीन माइनस चार, और बटे में यहां भी पांच एलसीएम पांच लासा तो हो जाएगा तीन प्लस चार। तो यहां पर आप देखिए तीन में से चार गया, एक बचेगा, वो भी माइनस का एक बटे में पांच, और बटे में चार और तीन हो जाएगा सात, सात बटे में पांच, तो यानी ये हो जाएगा माइनस का एक बटे पांच गुणे पांच ऊपर चला जाएगा, सात नीचे आ जाएगा, पांच से पांच कट जाएगा, ये बचेगा माइनस का एक बटा सात, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर जो आ जाएगा वो माइनस का एक बटा सात हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न खत्म हुआ। और अब हम बात करते हैं दूसरे प्रश्न की। दूसरा प्रश्न इंपॉर्टेंट है, देखिए दूसरा प्रश्न क्या है, लिखा है टेन अल्फा बराबर वन अपान रूट फाइव ये है, वन अपान रूट फाइव है। और आपसे पूछा गया है तब बताइए आप कॉसेक स्क्वायर अल्फा और माइनस सेक स्क्वायर अल्फा बटे में cosec square alpha plus sec square alpha, ये इसका मान निकालना है। और आपके लिए टेन अल्फा बराबर दे रखा है वन अपान रूट फाइव। तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले हम यहाँ पर टेन अल्फा का चित्र बना लेते हैं, यानी टेन अल्फा बराबर हो जाएगा टेन थीटा बराबर क्या होता है वन अपान रूट फाइव है यहाँ पर, और टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार। लंब कितना है एक, आधार कितना है रूट फाइव, तो हमें कर्ण को निकालना पड़ेगा। कर्ण निकालने के लिए यहां पर देखिए कर्ण बराबर होता है रूट के अंदर आधार का वर्ग और प्लस आधार का वर्ग और प्लस लंब का वर्ग, तो ये हो जाएगा यहां पर आधार कितना है रूट फाइव, रूट फाइव का स्क्वायर प्लस लंब का वर्ग यानी एक का स्क्वायर, तो यहां पर हो जाएगा आपके लिए रूट फाइव का स्क्वायर पांच और प्लस एक का वर्ग एक, यानी रूट के अंदर छह आ गया, रूट के अंदर छह आ गया, ठीक है ना। तो यानी इसका जो स्क्वायर रूट हो जाएगा वो छह हो जाएगा, ठीक है। कर्ण, अब कर्ण हो गया। अब इसके बाद हम आपके लिए वैल्यू निकाल के दिखाते हैं इसकी, और इसकी वैल्यू निकालने के लिए हमें कोसेक और सेक अल्फा को निकालना पड़ेगा। तो यहां पर हम लिखते हैं कोसेक अल्फा बराबर, अब कोसेक किसका उल्टा होता है, साइन थीटा का, तो साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण, और ये हो जाएगा आपके लिए कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब, ये हो जाएगा। अब कर्ण कितना है, कर्ण कितना है यहां पर अब बताइए, कर्ण है आपके लिए रूट सिक्स और बटे में लंब कितना है एक, ये हो जाएगा। और सेक स्क्वायर अल्फा यानी सेक अल्फा निकालोगे तो सेक होता है कॉस का उल्टा, कॉस थीटा होता है आधार बटे कर्ण, तो ये हो जाएगा कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे में आधार, कर्ण बटे में आधार। कर्ण कितना है तो कर्ण यहाँ पर है रूट सिक्स और बटे में आधार कितना है, आधार है रूट फाइव, ये है। तो यहाँ पर दोनों वैल्यू निकालनी है और इसके बाद अब हम इसको इस सूत्र में इसमें रख देंगे, पूरी तरीके से वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे और यहाँ पर सभी वैल्यू रख करके इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर अब हम आपके लिए सॉल्व करते हैं। देखिए बच्चों, अब आपके लिए हम इसको सॉल्व करके बताते हैं। तो हमारा यहाँ पर कॉसेक स्क्वायर अल्फा है और कॉसेक अल्फा की वैल्यू है रूट सिक्स, तो भाई मेरे रूट सिक्स का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, माइनस सेक अल्फा की वैल्यू है रूट सिक्स और अपान में रूट फाइव, तो यहां पर इसका स्क्वायर हो जाएगा और बटे में इसी तरीके से कॉसेक स्क्वायर अल्फा है यानी रूट सिक्स का स्क्वायर और प्लस में root six upon root five का स्क्वायर, ये हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करना है, देखिए रूट सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से रूट हट जाएगा तो बचेगा हमारे पास छः माइनस रूट सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो छः आ जाएगा, रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो पाँच आ जाएगा और बटे में यहाँ भी छः आ जाएगा और यहाँ भी प्लस का छः बटे पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे, अब एलसीएम लेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, पाँच छक्का तीस, तीस माइनस छः बटे में पाँच बटे में छः पंजे तीस और प्लस छः बटे में पाँच, ठीक है। अब ये तीस में से छः चला जाएगा तो बचेगा चौबीस और बटे में पाँच बटे में छत्तीस बटे में पाँच। अब ये पाँच से पाँच कट जाएगा तो बचेगा हमारा चौबीस बटे में छत्तीस। तो इसको काट देंगे, दो एक कम दो, दो दूनी चार और यहाँ पर आपके लिए दो एक कम दो और दो अट्ठे सोलह, तो हमारे पास बचा आपके लिए बारह बटे अट्ठारह। अब इसको भी काट देंगे, तीन चक्कू बारह और तीन चाक अठारह, यानी चार बटा छः, है ना, चार बटा छः। अब इस हिसाब से दो से और काट दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, यानी दो बटे तीन आ गया। कितना आ गया, दो बटे तीन। इसकी वैल्यू जो आ जाएगी आपके लिए वो फाइनली फाइनली दो बटे तीन हो जाएगी और यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तीसरा प्रश्न है यहाँ पर। तो तीसरा प्रश्न यहाँ पर देखेंगे, इधर आ जाइए ध्यान से देखिए। तीसरा प्रश्न हम आपको यहाँ पर कराते हैं, तीसरा प्रश्न आपके लिए कराते हैं। क्या दिया गया है, दिया गया है कोस ए बराबर सात बटा पच्चीस, ये दिया गया है सात बटा पच्चीस। आपको निकालना है टेन ए और कॉट ए, ये निकालना है, टेन ए और कॉट ए निकालना है, ठीक है। तो हम यहां पर इसके बना लेते हैं। कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण। तो आधार है सात और कर्ण है पच्चीस, तो हमें लंब को चाहिए होगा, लंब निकालना पड़ेगा। तो लंब का फार्मूला होता है बराबर में रूट के अंदर कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग, आधार का वर्ग, ठीक है। तो लंब बराबर हो जाएगा कर्ण के, यहां पर कर्ण का वर्ग 25 है, 25 का स्क्वायर माइनस सात का वर्ग, तो हो जाएगा 25 25 से हम 625 माइनस सात सत्ते उनचास। अब 625 में से उनचास घटा लो, माइनस उनचास, पंद्रह में से नौ गया छः और यहाँ पर एक बचा ग्यारह हो गया, ग्यारह में से चार गया सात और यहाँ पाँच, पाँच सौ छिहत्तर रूट के अंदर आ गया पाँच सौ छिहत्तर। ये होता है वर्गमूल आपके लिए आपके लिए कितना का होता है? चौबीस का, ठीक है ना, चौबीस का होता है यहाँ पर वर्गमूल, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमारा हो गया चौबीस, यानी आधार आ गया हमारे पास चौबीस, ठीक है। ये लंब, लंब का मान चौबीस आ गया, तो हम इनका मान निकाल सकते हैं टेन थीटा। अब टेन थीटा बराबर होता है क्या? टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। लंब का मान है चौबीस और आधार का मान है सात, तो टेन थीटा बराबर चौबीस बटे सात हो गया। ऐसे ही कॉट थीटा निकालेंगे तो कॉट थीटा यहाँ पर होता है इसका उल्टा, कॉट थीटा बराबर हो जाएगा सात बटे चौबीस, है ना, सात बटे चौबीस हो जाएगा क्योंकि टेन का उल्टा कॉट होता है। अब यहाँ पर इनको जोड़ देंगे तो चौबीस बटे सात प्लस सात बटे चौबीस, ठीक है, ये हो गया। चौबीस और सात की गुणा करा लेंगे, यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, चौबीस की गुणा चौबीस से हो जाएगी, तो चौबीस की गुणा जब चौबीस से करेंगे तो हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर और प्लस सात सत्ते उनचास और बटे में सात की गुणा चौबीस से सात चौको अट्ठाईस का आठ और हासिल लगा दो, सात दूनी चौदह, पंद्रह सोलह, एक सौ अड़सठ। तो यहाँ पर इनको जोड़ लेंगे, नौ छः पंद्रह का पाँच, हासिल लगा एक, सात चार ग्यारह, एक बारह का दो, हासिल लगा एक, पाँच एक छः, छः सौ पच्चीस बटे में एक सौ अड़सठ, यही हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने आपके लिए तीन प्रश्न करा दिए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है यहाँ पर तीनों प्रश्न। और इसी तरीके से सबसे पहले हमारी जो है मुख्य वीडियो देख लेना जाकर के इंट्रोडक्शन की बच्चों, इंट्रोडक्शन की वीडियो जब आप देख लेंगे ना तो ये Trigonometry बिल्कुल बहुत ईजी हो जाएगी आपके लिए, क्योंकि उसमें मैंने बहुत सारे सवाल, बहुत सारे सूत्र आपके लेकर आए हैं। और इसी तरीके से यहाँ पर जितने भी हम प्रश्न करा रहे हैं वो आप सीखते जाएंगे और हमारी इंट्रोडक्शन की वीडियो आप जरूर देख लेना, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। और इसी तरीके से हम जो है पूरे एक्सरसाइज 8.1 खत्म करेंगे और इसी बेहतरीन सवालों के साथ हम चलते रहेंगे। तो आपको नेक्स्ट वीडियो में जब हम मिलेंगे तो बेहतरीन सवाल इससे आगे के और होंगे। Thank you for watching this video.